हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो आप लोगों ने आज कमेंट किए हुए हैं उन सभी कमेंट का जो है एक एक करके आप लोगों को आंसर देने वाला हूँ। तो आप लोगों को क्या करना है, इस वीडियो को एंड तक देखना है। अगर आपने भी जो है कोई कमेंट किया हुआ था, और यहाँ पे दोस्तों एक एक करके जो कमेंट है उनका आंसर देता हूँ अभी। और यहाँ पे आप लोगों को बता दूँ कि आपकी जो असाइनमेंट की जो डेट है दोस्तों वो आ चुकी है। तो अगर आप लोगों को अभी तक पता नहीं है कि आपके असाइनमेंट कब से शुरू होने वाले हैं तो आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को इस वीडियो के एंड में जो है कुछ इस प्रकार से यहाँ पे एक वीडियो का आइकन शो होगा, उस पर क्लिक करके आप लोग जो है उस वीडियो को देख सकते हैं। और यहाँ पे जो कमेंट है उनका एक एक करके मैं आंसर दे देता हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों एक यहाँ पे जो है बहुत ही बैड जो कमेंट है वो आप ही की तरह जो स्टूडेंट हैं उन्होंने यहाँ पे किया हुआ है। तो यहाँ पे जो है एक जो स्टूडेंट है उन्होंने जो है यहाँ पे कमेंट किया हुआ है कि आपने जो है हमें मिस इन्फॉर्मेशन दी है, जिस कारण जो है मैं रिपोर्ट कर रहा हूँ। तो भाई मैं आपको बता दूँ कि जैसे मैं आप लोगों को जो है कमेंट की जो आंसर है वो वीडियो के थ्रू देता हूँ, ऐसा कोई भी आप लोगों को जो है आंसर नहीं देता है। मैंने चेक किया हुआ है कि जो भी कमेंट आते हैं किसी अदर के वीडियोस में तो वो जो है वो स्टूडेंट के जो है जो कमेंट है उनका भी आंसर नहीं देते हैं। बट मैं आप लोगों के लिए जो है जो आपके कमेंट होते हैं उनकी जो पर्सनली वीडियो लेके आता हूँ, ताकि आप लोगों को जो है जो है अच्छी तरह से समझा सकूँ कि इस जो है ये जो आपका इशू है ये इस प्रकार से सॉल्व होगा। बट कोई बात नहीं भाई, अगर आपका जो है आ, मन अगर रिपोर्ट करने का कर रहा था तो आपने उस टाइम कर ही लिया होगा, तो कोई इशू नहीं। अगर कुछ भी होता है तो आपको ही इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाएगी फ्यूचर में। उसके बाद यहाँ पे आ, माउंट सैनी करके हैं, आ, तो इन्होंने यहाँ पे कमेंट करके पूछा हुआ है कि असाइनमेंट में जिसके पासिंग मार्क्स नहीं आए वो क्या करेगा। तो असाइनमेंट में अगर आपके जो हैं पासिंग मार्क्स जो है, अगर असाइनमेंट में आप फेल हैं तो आपको क्या करना है, अभी जो है बैक फॉर्म फिल होंगे, अभी आ, इस वीक या लास्ट वीक में भी फॉर्म फिल होना शुरू हो जाएँगे, तो आप लोगों को फिल कर लेना है। उसके बाद जो है आप लोगों को जो असाइनमेंट है, जो अभी आज सुबह मैंने एक वीडियो बनाई हुई थी कि आपके असाइनमेंट कब होंगे, तो उस वीडियो को देख लीजिएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा, क्लिक करके आप लोग देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आदित्य हैं, इन्होंने यहाँ पे आ, कमेंट करके पूछा हुआ है कि असाइनमेंट के बैक कब होंगे समर सीजन के। तो भाई अगर आपकी जो है समर सीजन में आपने एग्ज़ाम दिए हुए थे और असाइनमेंट में आपकी बैक आई हुई है, तो अभी जो है ये जनवरी जो है, ये सॉरी नवंबर लास्ट तक आपका जो है यहाँ पे बैक फॉर्म फिल हो जाएगा, फॉर्म फिल करने का ऑप्शन आएगा, तो वो जो बैक फॉर्म है वो फिल कीजिएगा। उसके बाद जो है आपके दिसंबर में जो असाइनमेंट होंगे, तो असाइनमेंट से रिलेटेड एक वीडियो बनाई हुई है मैंने, तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग जाके देख सकते हैं कि आपके असाइनमेंट की जो डेट है वो कब की है। उसके बाद यहाँ पे मीनाक्षी हैं, इन्होंने यहाँ पे पूछा हुआ है कि जिन्होंने जो है जुलाई अगस्त में एम ए सेकेंड सेमेस्टर में एडमिशन लिया है उनके असाइनमेंट कब होंगे। तो अगर आपने अभी जुलाई अगस्त में सेकेंड सेमेस्टर में एडमिशन लिया हुआ है तो आपके जो असाइनमेंट हैं वो आपको जो है जो आपके स्टडी सेंटर है वहाँ पे जाके पता करना होगा, क्योंकि जो है आपके जो स्टडी सेंटर वाले हैं वो जो है एमए के जो स्टूडेंट हैं उनको जो है अच्छी तरह से बता पाएँगे। क्योंकि दोस्तों मैं बीए का स्टूडेंट हूँ तो एमए से रिलेटेड इतना पता नहीं है। अगर आपका फर्स्ट सेमेस्टर होता तो मैं आप लोगों को बता देता, बट आपका जो है सेकंड सेमेस्टर है तो अकॉर्डिंग टू मी कि आपका जो है अभी जुलाई तक जो है 2024 में जुलाई तक आपके असाइनमेंट होंगे, बट फिर भी जो है आपका जो स्टडी सेंटर है वहाँ पे कंफर्म करने के लिए एक बार आप पूछिएगा ज़रूर। फिर देवभूमि करके पेज है, इन्होंने यहाँ पे पूछा हुआ है कि असाइनमेंट बैक फॉर्म कब भरेंगे। तो असाइनमेंट की जो बैक फॉर्म है वो जो है अभी जनवरी लास्ट तक आपके फॉर्म फिल होना स्टार्ट हो जाएँगे। तो जब भी होंगे मैं आप लोगों को जो हमारा WhatsApp group है उस पर बता दूँगा। अगर आपने हमारा जो WhatsApp group है वो ज्वाइन नहीं किया हुआ है तो नीचे कमेंट बॉक्स में WhatsApp group का लिंक दिया हुआ है, तो क्लिक करके आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा सभी लोग। उसके बाद दीपक हैं, इन्होंने यहाँ पे पूछा हुआ है कि इन्होंने सितंबर में बीए का फॉर्म भरा था, उसके असाइनमेंट और पेपर कब होंगे। तो भाई अगर आपने सितंबर में फॉर्म फिल किया हुआ है बीए फर्स्ट ईयर में तो आपके जो असाइनमेंट हैं वो जो है दिसंबर से स्टार्ट होने वाले हैं। अगर आपको पता नहीं है कि कब से स्टार्ट है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो का लिंक दिया हुआ है, क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे मोहम्मद मनमोहन है, इन्होंने यहाँ पे पूछा है कि जो WhatsApp group है वो ज्वाइन नहीं हो रहा है। तो भाई इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए या कमेंट बॉक्स में जाइए, उस पर क्लिक करके आप लोग जो है ज्वाइन कर सकते हैं WhatsApp group को। अभी तक जो है 500 जो स्टूडेंट हैं वो ज्वाइन कर चुके हैं, तो आप भी कर लीजिएगा अगर नहीं किया हुआ है अभी। फिर नेक्स्ट कमेंट है यहाँ पे, इन्होंने पूछा है कि बीकॉम सेकेंड ईयर में जो है इन्होंने जो है एडमिशन लिया था जनवरी फरवरी में 2023 एग्ज़ाम का कुछ पता नहीं चल रहा।
तो ईयरली में दिया। तो अगर आपने जो है 2023 फरवरी और जनवरी में एडमिशन लिया हुआ था तो अभी आपके असाइनमेंट होना शुरू हो जाएँगे, तो असाइनमेंट दे दीजिएगा आप लोग। अगर पता नहीं है असाइनमेंट के फॉर्म जो है कब आपकी डेट है तो आप लोग जो है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो का लिंक दिया हुआ है, तो क्लिक करके आप लोग देख सकते हैं उस वीडियो को। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट कमेंट है, यहाँ पे इन्होंने पूछा है कि अगर प्रैक्टिकल में बैक आई है तो बैक फॉर्म कब भरूं। तो अभी जो है दिसंबर लास्ट में जो है, सॉरी यहाँ पे जो नवंबर लास्ट है अभी ये, तो यह अभी जो है नवंबर लास्ट तक आपके बैक फॉर्म आ जाएँगे, तो उस टाइम आप फिल कर लीजिएगा। उसके बाद जो है आपको आ, अपनी जो एक असाइनमेंट है वो देने होंगे। तो असाइनमेंट आप जो हैं, जो डेट है, जो मैंने वीडियो बनाई हुई है जिसमें बताया हुआ है, तो आप उस वीडियो को देखिए, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है आप लोगों को। उसके बाद दीक्षा है, इन्होंने यहाँ पे पूछा है कि जो बैक फॉर्म है वो कब आएँगे। तो बैक फॉर्म जो है वो आपके जो है अभी नवंबर लास्ट तक आ जाएँगे। तो जब भी आएँगे मैं आप लोगों को बता दूँगा, आप जो है टेंशन मत लीजिए बैक फॉर्म से रिलेटेड जो स्टूडेंट है। मैं यहाँ पे आपको बता दूँ कि जो असाइनमेंट तभी स्टार्ट होंगे जब आपके बैक फॉर्म फिल होंगे, ठीक है, आप लोग चिंता मत कीजिएगा। उसके बाद सावन बेस्ट हैं, इन्होंने यहाँ पे पूछा हुआ है कि बी ए ट्वेंटी वन के जो बैक फॉर्म कब आएँगे, जो अभी पेपर दिए। तो अभी भाई ऊपर वीडियो में भी मैंने आगे आपको बताया, अभी पता चल गया होगा आपको। आदित्य है, इन्होंने पूछा है कि एम ए द्वितीय वर्ष के बैक के कब आएँगे। तो बैक फॉर्म अभी जल्दी ही आ जाएँगे इस मंथ के लास्ट तक। उसके बाद यहाँ पे दक्ष है, इन्होंने यहाँ पे जो है थैंक यू लिखा है, तो ये वेलकम भाई। उसके बाद लक्ष्मी है, इन्होंने यहाँ पे पूछा हुआ है कि असाइनमेंट कैसे बनाएँ। तो असाइनमेंट जो है आप लोगों के ऑनलाइन होंगे, ठीक है, ऑनलाइन होंगे आपके जो है एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन होते हैं उसमें। अगर कोई चेंजेस होता है कि एमसीक्यू नहीं होते हैं आपको जो है रिटर्न में या कुछ आपको जो है स्टडी सेंटर में जमा करने हैं तो मैं बता दूँगा आप लोगों को। बट जो हमारे असाइनमेंट हुए थे उसमें जो है हम लोगों ने जो है यहाँ पे ऑनलाइन दिए हुए थे, हमारे जो एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन थे। तो अगर आपका भी सेम होता है तो मैं आप लोगों को बता दूँगा। ओके, एक क्वेश्चन आया है, इन्होंने जो है डीओबी से रिलेटेड वीडियो मांगी थी। तो भाई टाइम नहीं मिल पा रहा है क्योंकि अभी आपको पता होगा कि आप लोगों के जो है एग्ज़ाम होने वाले हैं, तो आपके प्रीवियस क्वेश्चन पेपर भी मैं आप लोगों के लिए सॉल्व कर रहा हूँ। तो अब मैं कोशिश करूँगा कि भेज दूँ आपको ग्रुप में जो वीडियो है, बट कोई बात नहीं, डीओबी आपकी चेंज हो जाएगी। आप जो आपका स्टडी सेंटर है वहाँ पे जाके चेंज करा सकते हैं, या वीडियो जो बताऊँगा उससे आप खुद कर सकते हैं, डोंट वरी। जो है जल्दी ही मैं आपको बता दूँगा, बस याद दिलाते रहना मुझे। उसके बाद यहाँ पे रूही है, इन्होंने यहाँ पे पूछा हुआ है कि असाइनमेंट में बैक नहीं आई है और जो मार्क्स हैं अगर इम्प्रूव करने हैं तो असाइनमेंट के जो बैक फॉर्म है वो भर सकते हैं क्या। तो मैं आप लोगों को बता दूं दोस्तों, अगर कोई भी स्टूडेंट ये सोच रहा है कि अगर हमारे असाइनमेंट में बैक नहीं आई हुई है तो क्या हम बैक फॉर्म फिल करके जो है उसका एग्ज़ाम या असाइनमेंट दे सकते हैं, तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं, जब आप फॉर्म फिल करेंगे तो वहाँ पे डिटेल जो है जिस भी सब्जेक्ट में बैक या रिटर्न में बैक आई हुई होती है असाइनमेंट और रिटर्न में, तो वो शो होता है। अगर आपके उसमें बैक नहीं आई हुई है तो वहाँ पे नहीं शो हो पाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये आप लोगों के कुछ कमेंट थे जिनका आंसर मैंने आप लोगों को इस वीडियो में दिया। होप कि आप लोगों को ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो और वीडियो को लाइक किया हो आप लोगों ने। और यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को वीडियो का आइकन्स होगा अभी, जिसमें मैंने आप लोगों को बताया है कि आपकी जो बैक असाइनमेंट है, जिन भी स्टूडेंट ने जुलाई अगस्त में एडमिशन लिए हुए हैं अक्टूबर तक उनकी असाइनमेंट कब हैं, जिन भी स्टूडेंट ने जनवरी फरवरी मार्च में एडमिशन लिए हुए हैं उनके असाइनमेंट कब से शुरू हैं, तो सभी के जो असाइनमेंट की डेट आ चुकी है। तो आप लोगों को यहाँ पे वीडियो का आइकन होगा, उस पर क्लिक करके देख लीजिएगा, या तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, वहाँ पे वीडियो का आइकन मिल जाएगा, उस पर भी क्लिक करके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो लाइक करके जाइएगा। अगर WhatsApp group ज्वाइन नहीं किया हुआ है तो नीचे कमेंट बॉक्स में WhatsApp group का लिंक मिल जाएगा, तो क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं आपको हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and good night.